Hello everyone, today we will read the poem The Rainbow Fairies written by L.M. Hadley. इस poem में जो writer है, poet है, he wants to tell you about the summer's day. Summer's day means गर्मियों के दिन, वो गर्मियों के दिनों का वर्णन करता है. इसमें क्या है? Two little clouds, clouds मतलब बादल, दो छोटे छोटे बादल जो हैं वो गर्मियों के दिनों में went flying through the sky, वो स्काय में यानि क्या आकाश में घूम रहे हैं. They went so fast, वो इतना तेज चल रहे हैं, they bumped, bumped मतलब टकराना, कि bumped their heads, कि उनके सिर आपस में टकरा जाते हैं. And both begin to cry, और दोनों ही रोने लगते हैं. Two little clouds on a summer day went flying through the sky, they went so fast, they bumped their heads and both begin to cry. तो दोनों ही अब क्या करने लगें, रोने लगें. Old father's son looked down and said, तभी सूरे जो है, उसको father की उपादी दी गई है, और कहा कि उसने नीचे देखा, Oh, never mind, तुम बुरा मत मानो, My dear, I will send my little fairy fork, मैं अपनी छोटी छोटी परियों को नीचे भेजूँगा. किस लिए? To dry your falling tears, Tears होता है आंसू, जो तुम्हारे आंसू गिर रहे हैं, वो उन्हें सुखा देंगे. One fairy came in violet, Violet होता है बैंगनी, एक fairy जो है, परी जो है, फेरी मतलब परी, एक परी, Violet मतलब बैंगनी रंग में आई, And one wore indigo, और दूसरी ने indigo मतलब गहरा नीला रंग पहना था, In blue, green, yellow, orange, red, They made a pretty row, इन सभी रंगों से उन्होंने बहुत सुन्दर एक line बनाई, Row मतलब line बनाई, They wiped, White मतलब सुखाना, They wiped the cloud steers, उन्होंने बादलों के आंसूं को सुखा दिया, All away and then out from the sky, और फिर स्काय में, मतलब आस्मान में वापिस पहुच गई, Upon a line, The sunbeams made, Sunbeams होता है, सूरे की किर्ने, Upon a line, The sunbeams made, They hung their gowns to dry, और सुरे की किर्नों के नीचे, जो उन्होंने लाइन बनाई थी, वो ऐसी प्रतीत हो रहे थी, मानों, इन सम परियों ने अपने सुन्दर सुन्दर रंगों के जो गाउन पहने हुए थे, उन्हें सूपने के लिए डाल दिया है, मतलब इस पोईम में, जो राइटर है, एलेम हेडली, वो आपको गर्मियों के दिनों का वर्णन करता है, जब गर्मियों में, क्या होता है, बारिश होती है, और फिर उस बारिश के बाद सूरे निकलता है, और सूरे निकलने के साथ, जब बारिश और सूरे एक साथ होते हैं, तो आपको पता है क्या बनता है, रेन्बो बनता है, आप सभी ने रेन्बो देखा होगा, उसमें ये सारे रंग होते हैं वाइलेट, इंडिको, ब्लू, ड्रीन, येलो, ओरेंज, रेड और ये सब मिलकर एक सुन्दर तस्वीर बनाते हैं सुन्दर लाइन बनाते हैं जो हमारे मन को हर्शित कर देती है और फिर क्या होता है? फिर बारिश का जो पानी है, वो सब सूप जाता है और रह जाता है ये सुन्दर सा रेंबो तो उसमीन है, आपको ये पोईम समझ आगी होगी ये पोईम बहुत इंटरस्टिंग थी, मुझे भी इंटरस्टिंग लगी अगर आपको ये अच्छी लगी, तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप आने वाले आगे जो भी वीडियो हैं उन्हें देख सके थैंक्यू